लोजपा के दोनों खेमों यानी चाचा और भतीजे के बीच फिर एक बार घमासान मचा हुआ है और फिर से चाचा और भतीजा आमने सामने आ गए हैं वज़ा क्या है? वज़ा है हाज़ेपूर सीट हाज़ेपूर सीट से चुनाव लड़नी की होड लगी हुई है दोनों इस सीट पर अपना अधिकार और कर्तब गिना कर इस पर अपनी अपनी दावेदारी पेश्ट कर रहे हैं पटना से सटे हाज़ेपूर सीट क्यों दोनों के नजर में इतने एहमियत रखती है और चिराग पासवान जमूई के सीट को छोड़ कर अब हाज़ेपूर से चुनाव लड़ना आखे क्यों चाहते हैं इसे पर आज इस वीडियो में बात करेंगे हाज़ेपूर सीट को लेकर चिराग पासवान और पशुपती पारस आमने सामने क्यों है उसकी खास वज़ा क्या? उसकी खास वज़ा स्वर्गिय रामविलास पासवान है रामविलास पासवान हाज़ेपूर सीट को अपनी मा मानते थे और इसके पीछे की वज़ा भी बहुत मजबूत है रामविलास पासवान के सियास्ती सफर पर एक नज़र डाले तो हाज़िपूर सीट की क्या बहुत जादा खासियत है वो समझने में आसानी हो देखें रामविलास पासवान एक दो बाड नहीं बलकि आठ बार हाज़िपूर से चुनाव जीते हैं हाज़िपूर लोकसभा सीट 1977 से अनुसूचित जाती के लिए रक्षित है इस सीट पर सबसे पहले कॉंग्रस का दबदबा था यहां करीब 17 लाख वोटर हैं इस छेतर में यादव राजपूत भूमियार पासवान और कुश्वाहा वोटरों की संख्या सबसे जादा है हाज़िपूर सीट से 1977 में कॉंग्रस को हार का सामना करना पड़ा और आम चुनाव में जनता पार्टी के टिकट पर रामवलास पासवान जीत कर पहली बार यहां से सांसद बने थे और आठ बार सीट से सांसद रहे रामवलास पासवान 1977 से लेकर 2014 तक कई बार हाज़िपूर से चुनाव जीते हलाकि दो बार उन्हें सीट पर हार का भी सामना करना पड़ा था रामवलास पासवान पार्टी बदल बदल करों मिदवार बनते रहे लेकिन हाज़िपूर ने उन्हें भरपूर आशिरवाद दिया 2014 में रामवलास पासवान ने मोदी लहर में वापसी की थी और यहां से जीत हासल की छे प्रधान मंत्री के कैबिनेट में मंत्री रह चुके रामवलास पासवान पांच दशक तक बिहार के और देश की सियासत में चाहे रहे दो बार लोगसबा चुराओं में वो सबसे अधिक मतों से जीते हाज़ेपूर ने रामवलास पासवान को ताबड तोर आशिवाद दे कर जिताया और इसके बदले में रामवलास पासवान ने भी हाज़ेपूर के विकास के लिए कई प्रयास भी किये अब सबाल ये है कि हाज़ेपूर सीट पर दावेदारी को लिख आखिर खोड क्यों मची है दरसल रामवलास पासवान ने हाज़ेपूर सीट अपने भाई यानी पशुपति पारस को सौपी और बेटे चुराग पासवान को जमोई से चुनावे मैदान में उतारा अब जब उनके निधन के बाद चाचा और भतीजे के बीच रिष्टे में तलवार खीची जा चुकी है और लोचपा भी दो भागों में बट गया है तो चाचा और भतीजे दोनों ही इस सीट से अपनी अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं और अगर इस सीट का इतिहास भी देखा जाए तो रामलास पास्वान की सियास्ती जड़े यही से सबसे ज़ादा मजबूत रही है और इसका लाब कहीं न कहीं दोनों निता लेना चाहते हैं हलाकि अब जब 2024 लोग सबा चुनाव होना है तो इससे पहले ही चिराग अपनी पार्टी को एंडिये में शामल करा चुके हैं चिराग का कहना है कि हाज़े पुर उनके पिता की सीट थी और कई काम ऐसे हैं जो अभी भी अधूरे हैं वो अपने पिता के अधूरे कामों को पूरा करना चाहते हैं इसलिए चिराग हाज़े पुर से चुनाव लड़ना चाहते हैं 2020 में जब रामबलास पासवान का देहांत हुआ तो उसके बाद ही ये कलह सामने आई साल 2021 में चिराग और पशुपति पारस के गुट ने पार्टी पर अपना दावा किया जिसके बाद चिराग पासवान ने पार्टी से पांच सांसदों को निश्कासित कर दिया था जबकि पशुपती पारस गोट ने चिराग को ही पार्टी अधक्ष के पस्ते हटा दिया था कई दिनों तक चले उस कानूनी लडाई के बाद लोक जन्शक्ती पार्टी रामबलास पर चिराग पासवान का कबजा हुआ जबकि पशुपती पारस के साथ गए सांसतों ने मिलकर राष्टे लोक जन्शक्ती पार्टी बना ली लोकसभा में पशुपती पारस को ही पार्टी का नेता माना गया था उन्होंने केंद्र सरकार को समर्थन दिया और वो केंद्रिय मंत्री बन गए स्वर्गे रामविलास पासवान का हाज़िपुर सीट जो है वो गड रहा है ऐसे में लिहाजा चाचा और भतीजा दोनों हिसस सीट से चुनाव लड़ना चाहते हैं और 2024 लोग सभा चुनाव में खुद को साबित करना चाहते हैं फिलाल अस वीडियो में इतना ही बिहार जारखंट से जोड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहें TV9 बिहार जारखंट शुक्रिया